आज मैं आप लोगों के साथ traditional NorthIndiandish share कर रही हूँ। कढ़ी चावल लोग बहुत पसंद करते हैं, बाकी रोटी और प्लेन पूरी से भी ये खाई जाती है। आगे आपकी मर्ज़ी, जिससे भी खाएं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम सामग्रियों के साथ बनकर तैयार भी हो जाती है। मेरे यहाँ हफ्ते या पंद्रह दिन में एक दिन कढ़ी बनाने के लिए बोला जाता है, क्योंकि ये रेसिपी मेरे यहाँ बड़े तो खाते ही खाते हैं, बच्चे भी नहीं छोड़ते। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन, Cook With Suman में आपका स्वागत करती हूं। कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले उसके लिए पकौड़े बनाएंगे। तो एक मिक्सिंग बोल में लंबे बारीक कटे हुए प्याज डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से मसल लेंगे, सारी इसकी लेयर्स अलग हो जाएंगी, जिससे हमारे पकौड़े बहुत बढ़िया बनेंगे। अब लेयर्स अलग करने के बाद इसमें डालेंगे बेसन। बेसन की कोई नाप नहीं है, प्याज के हिसाब से मैं थोड़ा सा बेसन डाल ले रही हूँ, ज़रूरत पड़ेगी तो और डालूंगी। अब बेसन डल गया है, इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद हल्दी पाउडर डालेंगे, जिससे हमारे पकौड़ों का कलर बहुत सुंदर आएगा। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और मिश्रण तैयार करेंगे। मिर्च भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं ज़्यादा तीखा नहीं बनाती क्योंकि मेरे बच्चों को तीखा पसंद नहीं है। बैटर को मैंने अच्छे से मिक्स करा तो इसमें प्याज की मात्रा ज़्यादा दिख रही है। तो अब इसमें हम एक से दो टेबल स्पून बेसन और डालेंगे। बेसन डालने के बाद इसको हाथ से मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से मिलाएंगे। पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो बैटर हमारा बहने लग जाएगा, पकौड़े अच्छे से बन नहीं पाएंगे। अब हमारा पकौड़े का बैटर बनकर तैयार हो गया है। मैं इसे थोड़ी देर ढककर रखूँगी क्योंकि मुझे कढ़ी की और सारी तैयारियाँ करनी है। अगर आपको जल्दी बनाना है तो आप बैटर बनाने के बाद एक पिंच खाने वाला सोडा डालकर अच्छे से मिक्स करें, उसके बाद पकौड़े बनाना शुरू कर दें। यदि आप सोडा नहीं डालना चाहते हैं तो सेम डायरेक्शन में आठ से दस मिनट अच्छे से फेंट लें और बैटर को थोड़ा सा पानी में डालें। जब हमारा बैटर पानी में उठ के ऊपर आ जाएगा तो समझिए पकौड़े बहुत अच्छे फूले फूले बनेंगे। अब बैटर को ढककर रख देंगे साइड में। अब मैं कढ़ी के लिए घोल बनाऊंगी तो उसके लिए मैंने ले लिया है एक बोल। बोल में बेसन डालेंगे, जितना हमें कढ़ी बनाना है उस हिसाब से हम बेसन डाल लेंगे। बेसन डालने के बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे। पहले इसकी गुठली पुठली हटाने के लिए ज़रा सा पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। जब ये लम्स फ्री हो जाएगा तो इसको बहुत पतला बनाना है तो इसमें ज़्यादा पानी डाल देंगे। अब बेसन हमारा लम्स फ्री हो गया है तो इसमें जी भर के पानी डालेंगे। बोल हमारा जितना बड़ा है उतना पानी हम इसमें अच्छे से भर देंगे। बोल में मैंने इतना सारा पानी भर दिया, अब इसको भी ढककर रख देंगे। अब मैंने ले लिया है एक छोटी सी कटोरी, इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और लास्ट में डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भी ढक कर रख देंगे। अब चलते हैं गैस चूल्हे की तरफ। तो गैस चूल्हे को हमने जलाकर पहले ही कढ़ाई रख दिया था, तो कढ़ाई हमारी ना अच्छे से गर्म हो गई है। हमारी कढ़ाई पहले से ही अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें सरसों का तेल डाल रही हूँ। तेल डालने के बाद बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा क्योंकि कढ़ाई हमारी पहले से ही गर्म है। कढ़ी बनाने के लिए मैं हमेशा सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ, आप अपनी पसंद का तेल ले सकते हैं। तो ये देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम पकौड़े डालेंगे। सबसे पहले फ्लेम को मीडियम करेंगे, उसके बाद पकौड़े डालेंगे। तो पकौड़े आप अपने मन मर्जी के हिसाब से छोटा बड़ा डाल सकते हैं। मैं स्पून से डाल रही हूँ, हाथ से भी डाल सकते हैं। तो हाथ से डालो तो बार बार हाथ धोने का झंझट होता है ना, स्पून में बहुत ज़्यादा बेसन लग जाता है, इसलिए मैं स्पून से डाल रही हूँ। हमारी कढ़ाई गहरी है तो इसमें बहुत ज़्यादा पकौड़े नहीं आएंगे, सात से आठ पकौड़े आ रहे हैं। तो हमने अब डालना बंद कर दिया है। अब इसको थोड़ा सा पकने देंगे और स्पून की हेल्प से पकौड़ों के ऊपर गरम-गरम तेल डालेंगे ताकि पकौड़े नीचे के साथ-साथ ऊपर भी अच्छे से सिक जाएं। तो पकौड़े जब नीचे से अच्छे से सिक जाएंगे तो एक-एक करके सारे पकौड़ों को हम पलट देंगे और दूसरी साइड भी अच्छे से सेंक लेंगे। जब दोनों साइड अच्छे से पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब हम इन्हें दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। ये लो, मैंने तो सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब कढ़ाई में तेल बचा हुआ है, एक्स्ट्रा है, इतने में हम कढ़ी बनाएंगे नहीं तो इसको हम कटोरे में निकाल लेंगे और दो से तीन टेबल स्पून हम कढ़ाई में ही रहने देंगे। अब तेल तो हमारा पहले से ही गर्म है तो इसमें राई डालेंगे। जब राई अच्छे से चटक जाएगी तब हम इसमें करी पत्ता डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और अब प्याज डालने के बाद हमें इसको अच्छे से भूनना है। हमें प्याज को भूनते भूनते गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, ट्रांसपेरेंट करने के बाद मसाले का घोल डाल देना है। तो ये देखिए हमारी प्याज अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब इसमें मसाले का घोल डाल देंगे। इसके बाद कटोरी में थोड़ा सा पानी डालेंगे और वो पानी भी मसाले के साथ में ऐड कर देंगे। अब लगातार चलाते हुए मसालों को भूनेंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला बढ़िया सा भुन गया है। अब इसमें पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद उबलने के लिए छोड़ देंगे। अब मैंने एक बोल ले लिया है, ये वही वाला बोल है जिसमें मैंने पकोड़े वाला बैटर बनाया था। इसमें डाल देंगे दही। दही को अच्छे से फेंट कर लम्स फ्री कर लेंगे। उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमारी लस्सी कढ़ी में डालने के लिए तैयार हो गई है। अब मसाले में अच्छे से उबाला गया है, इसमें बेसन का घोल डालेंगे, कंटिन्यू चलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमने बेसन को मिक्स कर दिया है।
इसी स्टेज पर हम इसमें लस्सी डाल देंगे क्योंकि हमारा मिक्सर बढ़िया सा ठंडा हुआ है। अगर ये गर्म हो जाएगा, उबलने लग जाएगा, तब हम लस्सी डालेंगे तो लस्सी फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इस स्टेज पर लस्सी का डालना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, कढ़ी हमारी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। अब लस्सी, बेसन, मसाला सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसके बाद हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे। कढ़ी आपको कितनी गाढ़ी, कितनी पतली रखनी है उस हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे, स्वादानुसार नमक डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और कढ़ी में उबाल आने तक कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे। जब हमारी कढ़ी में अच्छे से उबाल आ जाएगा तब हम इसको छोड़ देंगे और आठ से दस मिनट पकने देंगे। जब कढ़ी बढ़िया सी पक जाएगी तब हम इसमें पकौड़े डालेंगे, एक से दो मिनट उसको पकाएंगे, फिर हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसको ढक देंगे। कढ़ी को ढके हुए मुझे दस मिनट हो गए हैं। अब इसका ढक्कन हटाएंगे तो ये देखिए हमारे पकौड़े बहुत अच्छे से फूल गए हैं। तो इसको अब हम बोल में शिफ्ट कर लेते हैं। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात आपसे कहनी थी, अगर आपको हींग पसंद है तो कढ़ी में आप हींग ज़रूर डालें। मैं तो आज कढ़ी में हींग नहीं डाल पाई क्योंकि मेरी डिब्बी पता नहीं कहाँ चली गई। और कढ़ी को बनाते समय बीच-बीच में चलाना बहुत ज़रूरी है। टिप्स शेयर करते करते मैंने सारी कढ़ी बोल में शिफ्ट कर ली है। अब इसे ढक देंगे। दूसरी तरफ मैंने तड़का पैन में तेल डाल दिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गैस को बंद करेंगे। उसके बाद उसमें सूखी लाल मिर्च डालेंगे और काश्मीरी लाल मिर्च डालकर तड़के को फटाक से कढ़ी में डालेंगे, थोड़ा सा चलाएंगे, ढक्कन लगा देंगे ताकि इसकी खुशबू उड़कर बाहर ना जाए। तड़का लगाते समय मैं आपको दिखा नहीं पाई क्योंकि हमारा कैमरा बंद था, लेकिन ये देखिए तड़का लगाने के बाद हमारी कढ़ी कितनी ज़्यादा टेस्टी दिख रही है। अब हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो एक बार ट्राई ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी कर लें। बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य आसान सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।